आके आवद सिंग जो पावे वाहिगुरु की फते बुलावे वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते तुडे आएम खुशी कोर स्टुजेंट ओफ अनांचागर अकेडमी तो हो डिना एक साखी संजी करन जा रही हाँ जेशता विशा है हर द्वार सूरज नू पाणी देनन वाली साखी एसाखी गुरु नानक देव जी दे नालक्स बंदेता है एम दापा तो हुंदे होई गुरु जी आपने लगर तलवंडी ननकाना सहब विखे गई माता पिता अते राय बलार नू मिले गुरु जी ने साब अपने द्रेट एरादा दसेया साबने बड़ा रोकना चाया पर गुरु जी पाँज देन तलवंडी रहके हर द्वार जानली रवान ना होगे गुरु जी वाकवक हिंदू अते मुस्लिम तीर था तेगे पर गुरु जी दा मक्सद ओठों दी यात्रा करके जा इश्नान कर के पुन प्रापत करना नहीं सी गुरु जी दा माक्सद ओठों दे लोकानू साच दा रा दिखाऊना सी जात गुरु जी हाद बर पहुंचे ता ओठे विसाखी दा मेला लगा होया सी लोग चार्दे वालों मुकार के पाणी सुट रहे सान ता गुरु जी ने लोकाने काठ विच जाके पच्छंबल पानी सुटना शुरू का देता गुरु जी वालों लोक हैरानी पर यह नजरा नल देखे कोई कैन लगे कोई केंदा ए दीवान ना ए कोई आखे ए अंजाने ते कोई केंदा ए तोर के एक ने अब पुछी लिया के तु कौन है ते नूपता नहीं पूरबल पानी देना ए तो पच्छंबल पानी क्यों सोट रहाए ता गुरु जी ने ओना नूप पुछेया के तुसी पूरबल पानी क्यों सोट देयों ता ओना किहा के असीता सूरज ना ही पितरानू पानी दिन देया ता गुरु जी ने ओना दी गाल छुन देया ही फिर तेजी ना पूरा पच्छम बल पानी शुतना शुरू कर देता ओर ना फिर अपना स्वाल दहर आया ता गुरु जी ने कहा के लहौर दे निजदीक मेरे खेतान केती सुक रही है मी नहीं पया मैं ता अपने खेतानों पानी दे रहे हां गुरु जी दी गालसों के सारे लोग खेड़ खेड़ा के हसन लग पए अते कैन लगे ओ पोल्या लहौर एथो कितनी दूर है तेरा पानी लहौर तक के में पहुंचेगा बस एही समासी गुरु जी नों अपनी घल कहन दा गुरु जी ने कहा कि जेकर मेरा पानी एथो कुछ सेक्ड़े मिल दूर नहीं जा सकदा तो तो होड़ा पानी एथो करोड़ा में दूर पितर लोग तक के में पहुंचेगा तो नवाले अन्दे मन अंदर मन नो ग्यान दी हने दिया गई जिसने वैंपर अते पुलेखा सब दूर कर देता सब दे अंदर ग्यान दा चाननन हो गया सानु एस साखी तो सिख्या मिल दी है के सूरज कोई देवता नहीं सूरज दी पूजा वेर्थ है साड़े वलनो किता पुंदन अथवा पितरा नमित किता पुंदन किते नहीं जान्दा विबेक बुद्धिया अजे हे करम करना दा खंडन करना चाहिदा है अखीर बिच गजवज के बलाओ जी फते वाहे गुरु जी का खालचा वाहे गुरु जी की फते